Hello students, you most welcome. जो विद्यार्थी SSC CGL exam की तैयारी कर रहे हैं वो प्रीवियस ईयर के पेपर ज़रूर सॉल्व करें, क्योंकि इस एग्ज़ाम में क्वेश्चन रिपीट होते हैं, same to same question repeat होते हैं। अगर आपने पिछले वीडियो नहीं देखे तो प्ले लिस्ट में जाकर सारे वीडियो विजिट कर ले। ये SSC के प्रीवियस ईयर में पूछे गए क्वेश्चन हैं। कन्याकुमारी को किस अन्य नाम से भी जाना जाता है? केप कोमोरिन के नाम से जाना जाता है। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में सबसे अधिक ऊंचाई वाली चोटी कौन सी है? Saddle peak. वृहत हिमालय की औसत ऊंचाई कितनी है? 6100 मीटर। लघु हिमालय किन श्रेणियों के मध्य में स्थित है? महान हिमालय और शिवालिक। अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह स्थित है बंगाल की खाड़ी में। अंडमान निकोबार द्वीप समूह में द्वीपों की संख्या कितनी है? पाँच सौ बहत्तर। दस डिग्री चैनल किन दो द्वीपों के दस डिग्री चैनल किन दो द्वीपों को पृथक करती है? अंडमान को निकोबार से पृथक करती है। बेरन द्वीप कहाँ अवस्थित है? बंगाल की खाड़ी में। श्रीहरिकोटा द्वीप कहाँ अवस्थित है? पुलिकट झील के समीप। लक्षद्वीप कहाँ अवस्थित है? अरब सागर में। ऐसे अप्रकाशहीन पिंड जो सूर्य के प्रकाश से प्रकाशित होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? ग्रह। आकाश में कितने तारामंडल हैं? अट्ठासी। सूर्य से पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगेगा? आठ मिनट सोलह सेकेंड। सौर मंडल में कौन सा ग्रह सबसे निकट है? बुध। सौर मंडल में कौन सा ग्रह पृथ्वी से निकट है? शुक्र। सौर मंडल में कौन सा ग्रह सर्वाधिक गर्म है? शुक्र। सौर मंडल में कौन सा ग्रह सूर्य से सर्वाधिक दूर स्थित है? वरुण। सौर मंडल में सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति है। सौर मंडल में सबसे छोटा ग्रह बुध। पृथ्वी पर समुद्र तल से स्थल की अधिक ऊंचाई double eight four eight point eight six metre है, जो कि माउंट एवरेस्ट से मापी गई है। पृथ्वी की चंद्रमा से दूरी कितनी है? Three eight four double zero zero kilometre, मतलब तीन लाख चौरासी हजार किलोमीटर। पृथ्वी पर समुद्र तल से सागर की सर्वाधिक गहराई ग्यारह हजार तैंतीस मीटर है।
सौर मंडल किन दो ग्रहों के पास कोई ग्रह नहीं है? बुध और शुक्र। जब दिन और रात की अवधि बराबर होती है तो सूर्य की किरणें कहाँ सीधी पड़ती है? भूमध्य रेखा पर। सौर मंडल में सर्वाधिक घनत्व वाला ग्रह कौन सा है? पृथ्वी। सौर मंडल में सर्वाधिक चमकीला ग्रह कौन सा है? शुक्र। सौर मंडल में लाल ग्रह किस ग्रह को कहा जाता है? मंगल ग्रह को कहा जाता है। सौर मंडल में भोर का तारा किस ग्रह को कहा जाता है? शुक्र ग्रह को कहा जाता है। सौर मंडल में शाम का तारा किस ग्रह को कहा जाता है? शुक्र ग्रह को कहा जाता है। सौर मंडल में पृथ्वी का जुड़वा ग्रह शुक्र को कहा जाता है। भारतीय संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? 9 दिसंबर 1946 में। संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष किसे चुना गया था? भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों का विचार किस देश के संविधान से लिया गया? रूस। संविधान सभा की झंडा समिति के अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अस्पृश्यता का उन्मूलन किया गया? अनुच्छेद 17 का। संविधान के अनुच्छेद 18 का संबंध किससे है? उपाधियों के अंत से। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद विधि के समक्ष समता के अधिकार से संबंधित है? अनुच्छेद 14। भारत के राष्ट्रपति चुनाव में उत्पन्न विवाद का निपटारा सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा होता है। भारत के राष्ट्रपति को उनके कार्यकाल की समाप्ति से पूर्व किस प्रक्रिया द्वारा हटाया जा सकता है? महाभियोग द्वारा। भारत के राष्ट्रपति को उनके पद से हटाने का अधिकार संसद को प्राप्त है। इस सीरीज़ में 999 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कवर किए जाएंगे जो SSC की सारी एग्जाम में कहीं न कहीं पूछे गए हैं। ये रिपीटेड क्वेश्चन सीरीज़ है जो एग्जाम में पूछे जाने की 100% संभावना रखते हैं। आप इस सीरीज़ को एक बार रिवीजन के अकॉर्डिंग देख लेना। All the best.